नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। यदि आप computer में कुछ नया सीखना चाहते हैं, computer में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को subscribe करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, जिससे आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त होता रहे। आज की वीडियो में हम MS Excel की एक शानदार ट्रिक को सीखने वाले हैं। MS Excel में यदि आप कोई प्राइस लिस्ट बना रहे हैं या किसी प्रोडक्ट की टेबल बना रहे हैं तो उसमें आपको कुछ कस्टम यूनिट यूज करनी होती हैं। पहले हम एक प्रीव्यू देख लेते हैं कि हमें किस टाइप की ट्रिक को आज सीखना है। फॉर एग्जाम्पल, हम एक प्राइस लिस्ट बनाने वाले हैं, हम एक प्रोडक्ट की टेबल बनाने वाले हैं। हम चाहते हैं जब भी हम प्रोडक्ट की क्वांटिटी भरें तो उसके साथ ऑटोमेटिक उस प्रोडक्ट की यूनिट भी ऐड हो जाए। जैसे मैंने यहां पर टाइप किया टेन, तो टेन के साथ ऑटोमेटिक पीस ऐड हो गया। यदि हम कोई प्रोडक्ट पांच खरीदते हैं तो ऑटोमेटिक ऐड हो रहा है पीस। यदि हम किसी प्रोडक्ट को टेन क्वांटिटी में खरीदते हैं तो ऑटोमेटिक ऐड हो रहा है पीस। आप MS Excel में परसेंटेज का यूज कर सकते हैं, करेंसी का यूज कर सकते हैं। यह दोनों तो आपको प्री डिफाइंड datatype में प्राप्त हो जाते हैं। आप करेंसी का सिंबल यूज कर सकते हैं और परसेंटेज का सिंबल यूज कर सकते हैं। लेकिन यदि आपको कोई कस्टम सिंबल या कोई कस्टम यूनिट अपने डेटा के साथ शो करनी है तो यह MS Excel में प्री डिफाइंड नहीं होता है। आप कोई प्रोडक्ट की टेबल बना रहे हैं, कोई प्राइस लिस्ट बना रहे हैं, आप कोई शॉपिंग की टेबल बना रहे हैं, तो उसमें हमें इस टाइप की यूनिट भी यूज करनी होती है। आप देख सकते हैं जब भी मैं पीस वाले कॉलम में कोई भी वैल्यू फिल कर रहा हूं तो उसके साथ ऑटोमेटिक हमारी यूनिट भी ऐड हो रही है, पीस मतलब नंबर ऑफ पीसेस। यदि आप इस टाइप की यूनिट अपनी टेबल में यूज करना चाहते हैं तो आप इसको कैसे कर सकते हैं। इसको यूज करने के लिए हमें custom data type का उपयोग करना होता है। Custom data type MS Excel में कई प्रकार के प्री डिफाइंड datatype होते हैं, लेकिन यहां पर हम आज custom data type का उपयोग करने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल, मुझे इस kg वाले कॉलम में जब भी कोई नंबर टाइप करूं मैं, तो हमें चाहते हैं कि इसके बाद kg भी आ जाए। यदि हम फाइव टाइप करें तो फाइव kg हो जाए, यदि हम टेन टाइप करें तो टेन kg हो जाए। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, पहले हम अपने कॉलम को सिलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, आपको जाना है फॉर्मेट सेल ऑप्शन पर। Format cell, format cell option में आपको मल्टीपल टाइप के datatype दिए जाते हैं, मल्टीपल टाइप के। आपको यहां से सिलेक्ट करना है custom data type. Custom मतलब हम अपनी आवश्यकता अनुसार datatype का उपयोग करना चाहते हैं, तो यहां से आप custom data type को सिलेक्ट करें। देन आप ये जो जीरो वाला ऑप्शन है, जीरो वाला datatype है, इसको सिलेक्ट करें। यहां पर जीरो का मतलब है कोई भी एक नंबर, आप कोई भी एक नंबर दे सकते हैं। और नंबर के बाद हमने एक स्पेस दिया। अब हम यहां पर नंबर के साथ डिस्प्ले करना चाहते हैं kg, मतलब जब भी आप कोई नंबर टाइप करेंगे तो वह जीरो से रिप्लेस हो जाएगा। और उसके बाद क्या आ जाएगा, केजी। आप जो भी नंबर देंगे वो जीरो के स्थान पर आएगा और ऑटोमेटिक पीछे क्या ऐड हो जाएगा, केजी। यहां से हम इसको ओके कर देते हैं। अब यदि हम इस केजी वाले कॉलम में कोई भी नंबर टाइप करते हैं तो आप देख सकते हैं उसके साथ ऑटोमेटिक हमारी यूनिट केजी भी ऐड हो रही है। तो यदि आप इस टाइप की यूनिट अपने किसी टेबल में अपने किसी डेटा के साथ यूज करना चाहते हैं तो आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। इसी प्रकार से हमारी नेक्स्ट यूनिट है पैकेट, जिसको शॉर्ट में लिखा जाता है पीकेटी। तो हम पैकेट वाले कॉलम को सिलेक्ट करते हैं, राइट क्लिक करते हैं, फॉर्मेट सेल पर हमें जाना होगा। यहां से हम सिलेक्ट करेंगे custom data type. आपको पहला ऑप्शन जो जीरो वाला ऑप्शन है इसको सिलेक्ट करना है। यहां पर एक ब्लैंक स्पेस दे दें। इसके बाद हम यूनिट शो करना चाहते हैं पीकेटी मतलब पैकेट, और ओके कर दें। अब आप पैकेट वाले कॉलम में कोई भी वैल्यू फिल करेंगे तो आप देख सकते हैं उसके साथ ऑटोमेटिक हमारी यूनिट पैकेट भी ऐड हो रही है। यह बहुत ही शानदार ट्रिक है। इस टाइप की यूनिट हमें कुछ कंडीशन में अपने डेटा पर यूज करनी होती है। आप इसी प्रकार से बॉक्स के लिए यूज कर सकते हैं, बॉक्स के लिए भी आप यूनिट क्रिएट कर सकते हैं। आपको custom data type पर जाना है, जीरो को सिलेक्ट करना है। यदि आप यहां पर स्पेस नहीं देंगे, यदि आप यहां पर स्पेस नहीं देते हैं तो आपका जो datatype होगा उसके बाद यूनिट जो होगी उसमें भी स्पेस शो नहीं होगा। यदि हम फाइव टाइप करते हैं तो आप देख सकते हैं फाइव बी एक्स मतलब बॉक्स विदाउट स्पेस के टाइप हो रहा है। मैंने फोर्टी टाइप किया तो फोर्टी बॉक्स आ गया, लेकिन इसमें यहां पर स्पेस शो नहीं हो रहा है। इसी प्रकार से आप लीटर के लिए, मीटर के लिए, बॉटल्स के लिए, किसी भी प्रकार की यूनिट के लिए datatype क्रिएट कर सकते हैं। तो यह होता है custom data type, जिससे आप अपनी आवश्यकता अनुसार किसी भी प्रकार का datatype क्रिएट कर सकते हैं। यदि आपने इन datatype का यूज किया है और यदि आप इस पर कोई फॉर्मूला या कोई फंक्शन अप्लाई करते हैं तो उस पर भी आपको यह यूनिट डिस्प्ले की जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, हम इतनी वैल्यू को सिलेक्ट करते हैं जो हमारी चार पैकेट वाली वैल्यू है और इस पर ऑटो सम को अप्लाई करते हैं तो आप देख सकते हैं नीचे जो हमें आउटपुट दिखाया जा रहा है उसमें हमारा सम भी हो गया है, साथ ही साथ पैकेट जो यूनिट हमने सेट करी है वह भी हमें डिस्प्ले की जा रही है। इसी प्रकार से यदि हम नंबर ऑफ बॉक्सेस का सम करना चाहते हैं तो हम ऑटो सम का यूज करेंगे तो हमारा जो आउटपुट आएगा उसमें भी हमें बॉक्स यूनिट डिस्प्ले की जाएगी। तो आज की वीडियो में हमने MS EXCEL में कस्टम यूनिट को बनाना सीखा, custom data type का यूज करना सीखा। आप इसको प्रैक्टिकली यूज करके देखें। आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।